नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका news18 के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म में। मैं हूं रीनू यादव। दरअसल आज बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आपके साथ जुड़ी हूं, क्योंकि आज का जो टॉपिक है वो सभी के लिए नॉलेज तो होगा ही, साथ ही साथ एक जागरूकता का मैसेज भी होगा, क्योंकि ये पूरा वाकया 20 अगस्त से काफ़ी चर्चाओं में भी रहा है। इसके साथ कुछ डिटेल्स लेकर भी हम आए हैं। दरअसल पति से हर महीने छः लाख सोलह हजार रुपए गुजारे भत्ते के रूप में मांग रही महिला को Karnataka High Court ने जमकर फटकार लगाई। उनका ये कहना है कि अगर आपके इतने खर्चे हैं तो आपको खुद ही कमाना चाहिए। दरअसल पूरा जो वाकया है वो काफी हैरान कर देने वाला है। पति पत्नी के बीच में तलाक हो रहा था, लगातार सुनवाई हो रही थी और जब अंतिम फैसले की घड़ी आई तो उस दौरान जो महिला पक्ष है उनकी तरफ से, वकील की तरफ से कहा गया कि इन्हें छह लाख सोलह हजार रुपये हर महीने अपने पति से चाहिए गुजारे भत्ते के तौर पर, यानी कि मेंटेनेंस के तौर पर। और जैसे ही जज साहिबा ने सुना उनके कान खड़े हो गए। उनका ये कहना था कि इतना इतना गुजारा भत्ता इनको चाहिए था मेंटेनेंस के नाम पे, अगर इनको चाहिए तो इन्हें तो खुद कमाना चाहिए। ये भी पूछा गया कि आखिरकार क्यों, तो वकील का ये कहना था कि इनके शौक हैं ये महंगे कपड़े, अच्छा लाइफ स्टाइल और महंगे शूज़, महंगे बैग्स, इन सब चीज़ों का उपयोग करती हैं और इस वजह से इन्हें इतना गुजारा भत्ता चाहिए। कोर्ट ने फटकार लगाई। जज साहब ने कहा कि अगर आप इस तरीके से गुजारा भत्ता मांगेंगे तो आपकी याचिका खारिज कर दी जाएगी, क्योंकि पति से तलाक लेना उसको कोई सजा देना नहीं है। पत्नी को अगर मेंटेनेंस दिया जा रहा है वो इसलिए दिया जा रहा है ताकि उसका भी जीवन अच्छे से चल सके, वो अपना भरण पोषण अच्छे से कर सके, ना कि वो अपने शौक पूरे करे। और अगर इनको अपने शौक पूरे करने तो इनको खुद कमाना चाहिए, इन्हें खुद रुपए कमाना चाहिए और उससे अपने शौक पूरे करने चाहिए। ये वाकया काफी चर्चाओं में रहा, सोशल मीडिया पर आप देखेंगे तमाम जगहों पर ये वायरल हुआ। और जब ये वाकया सबके सामने आया, दरअसल छह लाख सोलह हजार तीन सौ रुपए की डिमांड रखी गई थी मेंटेनेंस के तौर पे। और ये बोला गया कि जो 20 अगस्त के दिन सुनवाई हुई है तो राधा के वकील ने खर्च का ब्यौरा देते हुए ये बोला है कि कपड़े, जूते, अन्य सामान के लिए पंद्रह पंद्रह हजार, खाने पीने के लिए साठ हजार, मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए चार से पाँच लाख रुपए और मिलाकर टोटल छः लाख सोलह हजार तीन सौ रुपए हैं जो कि इनको मेंटेनेंस चाहिए। हैरान हो गए जज और उन्होंने जमकर फटकार लगाई, बोली दोबारा से आप लेकर आइए अपना पूरा पूरा ब्यौरा, वरना आपकी जो याचिका है वो खारिज कर दी जाएगी। और इतने शौक अगर इन्हें पूरे करने हैं राधा मुनुकुंतला को तो वो खुद कमाएं।
अब कानून में गुजारे भत्ते से जुड़े क्या प्रावधान हैं, कोई कितनी रकम मांग सकता है, क्या बेरोजगार पति भी अपनी पत्नी से रकम मांग सकता है या मेंटेनेंस का हकदार हो सकता है, आज आपको ये पूरी जानकारी डिटेल में थोड़ा बताएंगे। देखिए, सबसे पहला सवाल तो है कि, कि पति से हर महीने छह लाख सोलह हजार रुपये जो डिमांड रखी गई थी ये उचित थी कि नहीं थी? तो ये बिल्कुल भी उचित नहीं थी और यही कारण है कि जज साहिबा खुद चौंक गई और उन्होंने फटकार भी लगा दी और ठीक ठाक ब्यौरा मांगा उन्होंने कि आपके जो एग्जैक्ट खर्च हो, जो आधारभूत खर्च हो वो आप बताइए और उसके आधार पर आपको मेंटेनेंस दिया जाएगा। अब आगे हम आपको जो ज़रूरी जानकारी देने जा रहे हैं वो ये है कि गुजारा भत्ता क्या होता है और इसका प्रावधान किस कानून में है। तो आप ये देखिए कि जब एक व्यक्ति दूसरे कमज़ोर या अक्षम, यानी कि जो कमाता नहीं है, जो ज़्यादा कुछ बाहर कर नहीं सकता है, व्यक्ति को खाना, कपड़ा, घर, एजुकेशन, मेडिकल जैसी बेसिक ज़रूरत के लिए आर्थिक मदद करता है, उसे गुजारा भत्ता यानी कि मेंटेनेंस कहते हैं। हिंदू मैरिज एक्ट 1955 के तहत गुजारा भत्ता दो तरीके से होता है। ये कौन-कौन सा होता है वो भी आपको बता दें। एक होता है अंतरिम गुजारा भत्ता, एक होता है परमानेंट गुजारा भत्ता। अंतरिम गुजारा भत्ता में क्या होता है कि जब तक मामला कोर्ट में चल रहा होता है, जब तक सुनवाई होती है, तब तक एक राशि तय कर दी जाती है गुजारा भत्ता देने वालों की तरफ से महिला को या फिर महिला की तरफ से पुरुष को, जिन्हें भी गुजारा भत्ता देना है कि ये राशि है, फिक्स है, इतनी राशि इनको देनी होगी जब तक ये केस चल रहा है हर महीने। और एक होता है परमानेंट गुजारा भत्ता। जैसे ही पूरा केस क्लियर हो जाता है, ये कंफर्म हो जाता है कि अब ये तलाक हो चुका है, अगर पति पत्नी को तलाक देते हुए जो गुजारा भत्ते की डिमांड रखी जाती है, जो कि बेसिक तौर पर होती है, वो देने के लिए प्रावधान कर दिया जाता है कि आपको हर महीने इनको इतना पैसा देना है। और स्पेशल मैरिज एक्ट के तहत 36 और 37 में गुजारे भत्ते के बारे में कुछ ज़रूरी प्रावधान है। और इसके अलावा जो स्पेशल मैरिज एक्ट है, धारा 36 और 37 में गुजारा भत्ते के लिए प्रावधान सीआरपीसी की धारा 125 ए एक के अनुसार मुस्लिम महिलाएं, जी हाँ, हिंदू महिलाओं के अलावा मुस्लिम महिलाएं भी भरण पोषण गुजारा भत्ते के लिए मांग रख सकती हैं। अब एक बात और आपको बता दें कि आ, कितना मेंटेनेंस दिया जाएगा, ये कैसे तय होगा, क्या कोई अपर या लोअर लिमिट इसमें होती है। देखिए, आपको याद होगा कि आपने कुछ बॉलीवुड हस्तियों के जो तलाक सुने होंगे, उसमें आपने देखा होगा कि करोड़ों करोड़ों रुपए मेंटेनेंस के तौर पर दिए जाते हैं। ऋतिक रोशन का मामला तो काफ़ी सुर्खियों में रहा है और जिस तरीके से बंगले, गाड़ी, प्रॉपर्टी, करोड़ों रुपए और ना जाने कितनी ज्वेलरी भी दे दी जाती है तलाक के दौरान। तो इसलिए ये सब लोग के दिमाग में एक सवाल आ गया है कि आखिरकार कितना गुजारा भत्ता दिया जाना चाहिए। तो आपको एक चीज़ बता देते हैं कि गुजारा भत्ता गुजारा भत्ता देने वाले के औकात या फिर उसकी कितनी आय है, वो कितनी जिम्मेदारी संभाल सकता है, वो कितना कमा रहा है, उसकी वर्थ क्या है, ये तमाम चीज़ें देखने के बाद ही तय होता है। यानी कि मेंटेनेंस कितना देना होगा ये व्यक्ति की आय, संपत्ति, जिम्मेदारी, ज़रूरतों को देखकर तय किया जाता है। और जो गुजारा भत्ता ले रहा है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है कि वो नौकरी कर रही है क्या, वो आर्थिक रूप से मजबूत है क्या, शादी के पहले भी वो नौकरी कर रही थी क्या। अगर ऐसा है तो दूसरा पक्ष मेंटेनेंस देने से मना भी कर सकता है। माने कि अगर पुरुष और महिलाएं दोनों कमा रहे हैं और दोनों अच्छी इनकम कर रहे हैं तो पुरुष उस महिला को गुजारा भत्ता नहीं देने के लिए भी अर्जी लगा सकता है, याचिका लगा सकता है, आगे केस लड़ सकता है। लेकिन हाँ, अगर दोनों के बीच में बच्चे हैं तो ये ज़रूरी हो जाएगा कि बच्चों की पढ़ाई लिखाई, स्वास्थ्य को देखते हुए जो मजबूत पक्ष होगा, फिर चाहे वो महिला हो चाहे पुरुष हो, उनमें से मजबूत पक्ष को और जो दूसरा पक्ष होगा उसको भी अपने बच्चों के भविष्य के लिए इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। यानी कि बच्चे जिनके भी पास रहेंगे उनको उन बच्चों के लिए, स्वास्थ्य के लिए, पढ़ाई के लिए, उनके भविष्य के लिए मेंटेनेंस देना पड़ेगा। लेकिन जब पति पत्नी की बात आती है तो मजबूत पक्ष ही कमजोर पक्ष को मेंटेनेंस देगा। अगर आप ये सोच रहे हैं कि महिला बहुत मजबूत होगी और उसके बावजूद वो अपने पति से मेंटेनेंस ले पाएगी तलाक के दौरान, तो हो सकता है कि अगर पुरुष ने याचिका लगा दी कोर्ट में और वो नहीं देना चाहता है, क्योंकि ऑलरेडी उनकी वाइफ को वो देख रहे हैं कि काफ़ी तरक्की पर हैं, बहुत अच्छा पैसा कमा रही हैं, तो वो इसके लिए आगे याचिका लगाकर खारिज भी कर सकता है, यानी कि वो फिर मेंटेनेंस नहीं देगा। तमाम पैरामीटर्स हैं जिनको समझना होगा और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग एक टॉपिक था, क्योंकि कई बार कानून का, नियम का गलत फ़ायदा उठाया जाता है, जैसे कि ये मामला सामने आया था और इस मामले के सामने आने के बाद बहुत सुर्खियों में ये मुद्दा रहा है, जब Karnataka High Court ने ज़बरदस्त फटकार उस महिला को लगाई थी जिनके वकील ने, यानी कि राधा मुनुकुंतला के वकील ने ये बोला था कि छः लाख सोलह हज़ार तीन सौ रुपये इनको मेंटेनेंस के तौर पर हर महीना चाहिए। सब हक्के बक्के रह गए थे, लेकिन मामला बिल्कुल स्पष्ट हो चुका है। जायज़ जो आपकी ज़रूरतें हैं सिर्फ उसके आधार पर ही उस महिला को मेंटेनेंस दिए जाने की बात जज ने कही है। और आप लगातार तमाम खबरों के लिए देखते रहिए news18 नेटवर्क। नमस्कार।